दोस्तों, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं बीमारी के बारे में, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि ऐसी बीमारी के बारे में जानकारी आप लोगों के पास में डायरेक्ट मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, शरीफा खाने से क्या फायदा शरीर में मिलता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है शरीफा खाने से मोतियाबिंद की बीमारी आंखों में बिल्कुल नहीं होती है, इसीलिए साल में या दो साल पर भी शरीफा जो है वो जरूर खाना चाहिए। दोस्तों सवाल नंबर दो, यात्रा पर या यात्रा पर जाने से पहले कौन सा काम जरूर करके जाना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है दही जरूर खा करके जाना चाहिए। जो लोग दही खा करके नहीं जाते हैं उन्हीं लोगों को तरह तरह की तकलीफें हो जाती है जाने के बाद और पैसा भी कम कमाते हैं, या जो यात्रा बना करके जाते हैं वो बिल्कुल काम नहीं होती है। दोस्तों सवाल नंबर तीन, करेला खाने से कौन कौन सा बीमारी शरीर में उत्पन्न कभी नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है करेला की सब्जी खाने से दाद, खाज, खुजली, कैंसर और एक्जिमा की बीमारी बिल्कुल नहीं होती है, इसीलिए जब भी सीजन आए तो करेला की सब्जी खूब खाना चाहिए। दोस्तों सवाल नंबर चार, पपीता खाने से क्या फायदा शरीर में मिलता है, कांचा या पका? नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे भाई। दोस्तों इसका सही आंसर है पपीता खाने से सबसे पहले लीवर मजबूत रहता है और पेट में गैस नहीं बनता है। जिन लोगों को पेट में गैस बनता है या गैस्ट्रिक की बीमारी है उन लोगों को पपीता जो है वो खूब खाना चाहिए। कांचा हो सके तो वो भी खाना चाहिए और पाका हो सके तो वो भी खाना चाहिए। इसको खाने से तरह तरह की बीमारी पेट में जो होने वाली होती है वो हमेशा के लिए दोस्तों मिट जाता है और गैस बिल्कुल नहीं बनती है। सवाल नंबर पाँच, पनीर खाने से क्या फायदा होता है शरीर में? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा। दोस्तों इसका सही आंसर है पनीर खाने से हड्डी मजबूत रहता है और जितना भी शरीर की थकान होने वाली होती है वो बिल्कुल मिट जाती है काम करने पर, क्योंकि बहुत लोग होते हैं कि काम करने से थकान हो जाती है तो वही जो है हड्डी के कमजोर से होती है। Thank you दोस्तों।